नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Baby devi बनी Hemant सरकार की ग्यारहवीं मंत्री, राज्यपाल ने दिलाई शपथ। Baby devi ने Hemant सरकार के ग्यारहवें मंत्री के रूप में शपथ लिया है। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। राजभवन पहुंचने से पहले Baby devi ने झामुमो प्रमुख गुरुजी शिबू सोरेन से मुलाकात कर आशीर्वाद दिया। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के असामयिक निधन के बाद उनकी पत्नी Baby devi को मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने मंत्री बनाने का फैसला शनिवार को लिया था, जिसके बाद आज राजभवन में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। इस मौके पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन समेत कई मंत्री और विधायक मौजूद थे। मंत्री बनने पर मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने Baby devi को बधाई दी है। वहीं राजभवन में आयोजित शपथ ग्रहण समारोह में मंत्री मिथिलेश ठाकुर शामिल नहीं हुए। हालांकि वो राजभवन पहुंचे थे, लेकिन नाराज होकर राजभवन गेट से ही वापस लौट गए। राजभवन की कार्यशैली से नाराज होकर वे लौटे। लौटने के दौरान उन्होंने जमकर भड़ास निकाली है। कल Jharkhand बंद कराने सड़क पर उतरेगा संताल समाज। सुंदरनगर स्थित पूरी हासा में माझी बाबा भोक्ता हंसदा की देखरेख में ओलचिकी हुलबैसी की बैठक हुई। इसमें सर्वसम्मति से 4 जुलाई को आहूत Jharkhand बंद को सफल बनाने का निर्णय लिया गया। बता दें, मांझी बाबा भोक्ता हंसदा ने कहा है कि आदिवासियत को बचाने के लिए ग्रामवासी सड़क पर उतरेंगे। इस दौरान संताल समाज के लोग पारंपरिक हथियार और ढोल नगाड़े साथ रखेंगे। रेल, रोड, व्यावसायिक प्रतिष्ठान और स्कूलों को बंद कराया जाएगा। Jharkhand बंद ऐतिहासिक होगा। हर जोन पर बंदी की सारी तैयारी पूरी कर ली गई है। सोमवार की शाम को सभी प्रमुख जोन पर मशाल जुलूस निकालने की अपील की जाएगी। बैठक में काफ़ी संख्या में ग्रामवासी शामिल हुए। गुड़रू बासा में आदिवासी हो समाज के लोगों ने अपने पूजा स्थल पर आदिवासी जाहेरा पूजा स्थल लिखित बोर्ड लगाया। इस दौरान अपनी पुरानी सभ्यता संस्कृति को संरक्षण व संवर्धन करने का संकल्प लिया। देवघर में श्रावणी मेले का हुआ उद्घाटन। Jharkhand के देवघर में विश्व के सबसे लंबे श्रावणी मेले का आगाज हो चुका है। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने उद्घाटन अवसर पर कहा है कि दो महीने के मेला में आठ सोमवार हैं। लाखों भक्तों को सुलभ जलार्पण कराना चुनौती है। सरकार ने घोषणा किया है कि दो महीने के मेला में सबसे बड़ा वीवीआईपी कंवरिया हैं, जिनको सुलभ और सुरक्षित दर्शन कराना है। मंत्री ने अपील की है कि सनातन मन से कंवरियों की सेवा करे, ऐसी सुविधा दे कि वे अपने साथ सुखद अनुभूति लेकर जाए, ताकि कंवरिया अगले साल देवघर आने का बार बार संकल्प ले। जानकारी हो कि इस साल सावन के साथ मलमास भी लग रहा है। ऐसे में शासन और प्रशासन से पूरा इंतजाम किया गया है। मेले में वीवीआईपी पूजा और दर्शन नहीं होगा। मंदिर में शीघ्र दर्शनम की सुविधा होगी, जिसमें कूपन का शुल्क पाँच सौ रुपये तय किया गया है।
Jharkhand में धरातल पर नहीं उतरी गौ कल्याण की सरकारी योजनाएँ। Jharkhand में गौशालाओं की स्थिति में सुधार लाने की सरकार की कई घोषणाएँ बस जुमला बनकर रह गई है। गौशाला चलाने वाले भी सरकार से उम्मीद छोड़ चुके। अब Jharkhand राज्य गौ सेवा आयोग का गठन होने के बाद भी क्या ऐसी ही स्थिति रहेगी, ये भी बड़ा सवाल है। बता दें, Jharkhand में गौ तस्करी रोकने और गौशालाओं की स्थिति में सुधार को लेकर सरकारी स्तर पर कई घोषणाएँ हुई, लेकिन उनमें से कोई भी घोषणा धरातल पर नहीं उतरी। अब गौ सेवा आयोग के गठन के बाद राज्य में गौशालाओं की स्थिति में सुधार के साथ साथ सरकारी योजनाओं के भी धरातल पर उतारने की संभावनाएँ बढ़ी हैं। Jharkhand राज्य गौ सेवा आयोग ने गौशालाओं को आत्मनिर्भर बनाने और इसके व्यवस्था में सुधार को ध्यान में रखकर छह राज्यों की गौशालाओं की नियमावली मंगाई है। जगन्नाथपुर मेला की समाप्ति के बाद गंदगी से लोग भयभीत। Ranchi का जगन्नाथपुर मेला समाप्त हो चुका है, लेकिन मेला खत्म होने के बाद वहां कूड़े कचरे के अंबार से लोग डरे हुए हैं। कचरा हटाने के लिए किसी भी तरह से कोई कदम नहीं उठाया जा रहा, इससे कई बीमारियों के फैलने का खतरा बढ़ गया है। बता दें, राजधानी के जगन्नाथपुर स्थित लगने वाला जगन्नाथपुर मेला खत्म होने के बाद वहां लगने वाले कुंडे के अंबार से लोग डरे हुए हैं। प्रशासन और लोग इतनी मेहनत मेला लगाने में करते हैं, उतनी मेहनत और जागरूकता मेले के दौरान फैले कचरे को समेटने और उसे फेंकने में नहीं लगाते। मेले में दुकान लगाने वाले प्रशासन और बाकी लोग मेला खत्म होने के बाद खुशी खुशी अपने घर वापस लौट गए, लेकिन उस स्थान पर रहने वाले लोग इससे परेशानी झेल रहे हैं। गिरिडीह के नदी में दो युवक पानी में बहे, एक का मिला शव। Jharkhand के गिरिडीह में दुखद हादसा हो गया है। गिरिडीह के उसनी नदी के तेज बहाव में तीन युवक बह गए। कुछ देर बाद एक युवक किसी तरह किनारे पर पहुंचा, लेकिन दो अन्य युवक बह गए। मामला गिरिडीह के बरगंडा स्थित एक निर्माणाधीन पुल के पास का है। बताया जाता है कि तीनों नदी को पार करने का प्रयास कर रहे थे, तब यह हादसा हुआ है। घटना के संबंध में मिली जानकारी के मुताबिक तीन दोस्त बाइक से देवघर घूमने जा रहे थे। तीनों दोस्तों के नाम मनीष, शंकर और आनंद है। तीनों गिरिडीह के मुफस्सिल थाना क्षेत्र अंतर्गत उसरी नदी के पास पहुंचे। Jharkhand के 25 मजदूरों का मथुरा में खुला खाता, हैवी ट्रांजैक्शन से उड़े होश। Jharkhand के बोकारो के 25 मजदूरों का उत्तर प्रदेश के मथुरा में अकाउंट खोलकर हैवी ट्रांजैक्शन कराने का खुलासा हुआ है। बोकारो के सेक्टर 12 थाना क्षेत्र के बघराई बेड़ा समेत आसपास के 25 मजदूरों का कोटक महिंद्रा बैंक के मथुरा ब्रांच में अकाउंट खोलकर हैवी ट्रांजैक्शन किया गया, जो लगातार जारी है। बोकारो एसपी चंदन कुमार झा ने कहा है कि संगीन मामले की जानकारी मिली है। तथ्यों के आधार पर टेक्निकल और साइबर सेल के माध्यम से तह तक पहुंचने की कोशिश की जा रही है। ठोस और कानून सम्मत कार्रवाई की होगी, दोषियों को किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा।
Baby devi के शपथ ग्रहण से पहले मिथिलेश ठाकुर नाराज। दिवंगत मंत्री जगरनाथ महतो की पत्नी Baby devi आज सोमवार को Jharkhand सरकार के ग्यारहवें मंत्री के रूप में शपथ ली हैं। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई, लेकिन शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने आए मिथिलेश ठाकुर नाराज होकर चले गए। इसकी बड़ी वजह उनके साथ शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने आए जेएमएम प्रवक्ता को राजभवन में प्रवेश करने पर रोक लगा दिया गया। मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने इसके बाद केंद्र सरकार व राजभवन पर जमकर अपनी भड़ास निकाली और इसे लोकतंत्र पर हमला करार दिया। उन्होंने कहा है कि हमारे कार्यकर्ताओं को राजभवन में प्रवेश न करने देना लोकतंत्र पर कुठराघात है। इससे पहले भी अनेकों शपथ ग्रहण हुए हैं, तब मैं और मेरे कार्यकर्ता समेत विपक्ष के हजारों लोग शपथ ग्रहण समारोह में भाग लेते थे तथा राजभवन में हो रहे शपथ ग्रहण समारोह का गवाह बनते थे। Jharkhand में नामांकन की तुलना में सबसे कम बच्चे खाते हैं एमडीएम। राज्य के विद्यालयों में नामांकित कुल विद्यार्थियों की तुलना में प्रतिदिन औसतन उनहत्तर प्रतिशत बच्चे ही मध्याह्न भोजन खाते हैं। केंद्र ने इसे गंभीरता से लिया है और एमडीएम खाने वाले बच्चों की संख्या बढ़ाने के लिए कहा है। बता दें, Jharkhand उन पाँच राज्यों में शामिल है जहां नामांकन की तुलना में सबसे कम बच्चे मध्याह्न भोजन खाते हैं। केंद्र ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि देश के पाँच राज्य बिहार, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, मध्य प्रदेश और Jharkhand में नामांकन की तुलना में सबसे कम बच्चे मध्याह्न भोजन खाते हैं। रिपोर्ट के अनुसार स्कूलों में नामांकित कुल बच्चों में से औसतन लगभग एक तिहाई विद्यार्थी वर्ष 2022-23 की तीन तिमाही में मध्याह्न भोजन योजना के दायरे से बाहर रहे। Jharkhand की स्थिति इन पाँच राज्यों में अन्य राज्यों की तुलना में बेहतर है। Jharkhand में मनरेगा कर्मी 23 से 31 जुलाई तक देंगे धरना। रविवार को राज्य भर के मनरेगा कर्मी मोराबादी मैदान में जुटे। यहां अपनी मांगों को लेकर बैठक की। बैठक में सारे कर्मियों ने मांगे पूरी नहीं होने पर रोष जताया। साथ ही मांगों को लेकर चरणबद्ध आंदोलन करने का फैसला लिया है। इसके तहत धरना दिया जाएगा, फिर ग्रामीण विकास मंत्री और सभी मंत्रियों के आवास का घेराव किया जाएगा। इस क्रम में मुख्यमंत्री आवास के घेराव का कार्यक्रम भी रखा गया है। डिग्री कॉलेजों में इंटर में एडमिशन के लिए स्टूडेंट को अभी करना होगा इंतजार। Jharkhand सरकार के फैसले के बाद डिग्री कॉलेजों में इंटरमीडिएट में नामांकन का रास्ता साफ हो गया है, लेकिन इंटर में नामांकन के लिए अभी भी छात्र छात्राओं को इंतजार करना होगा। देवघर में सिद्धू कान्हू मुर्मू विश्वविद्यालय की अंगीभूत इकाई Deoghar college, AS college, RDBM college व मधुपुर कॉलेज को विश्वविद्यालय से दिशा निर्देश प्राप्त होने का इंतजार है। विश्वविद्यालय से पत्र प्राप्त नहीं होने के कारण ही कॉलेजों में नामांकन की प्रक्रिया शुरू नहीं हो पाई है। कॉलेज प्रशासन का मानना है कि अखबारों व अन्य माध्यमों से नामांकन के बारे में खबर मिली है, लेकिन विश्वविद्यालय प्रशासन द्वारा जब तक नामांकन से संबंधित कोई पत्र नहीं मिलता तब तक नामांकन की प्रक्रिया शुरू करना जल्दबाजी होगी।
देवघर के श्रावणी मेला में शिवमय दिखेगा शिवलोक परिसर। श्रावणी मेला 2023 में देवघर के शिवलोक परिसर में शिवलोक की झांकी दिखेगी। एक ही जगह माता सती से लेकर भगवान शिव का तांडव, कैलाश पर्वत पर भगवान शिव और रावण की वार्ता से लेकर शिवलिंग के वैद्यनाथ धाम में स्थापना की कहानी दिखाई जाएगी। पीआरडी देवघर और पर्यावरण विभाग के सहयोग से यह आयोजन किया जा रहा है। इसे देवघर कॉर्निक के सचिव पावन राय एंड टीम और लालू एंड सन्स की टीम जीवंत रूप दे रही है। इससे पूरे शिवलोक परिसर शिवमय दिखेगा। धन्यवाद।